जैसा कि अभी तक हमने जाना कि क्रिस्टलीय ठोसों के अवयवी कण एक निश्चित क्रम में व्यवस्थित रहते हैं, लेकिन कभी-कभी ये व्यवस्था बिगड़ जाती है, इसमें अनियमितता उत्पन्न हो जाती है। ये कई कारणों से हो सकता है, कभी क्रिस्टल को ऊष्मा देने की वजह से, या फिर जो क्रिस्टलाइजेशन प्रोसेस होती है, क्रिस्टलीकरण की क्रिया होती है, यदि उसमें तेजी ला दी जाए या हड़बड़ी कर दी जाए तो क्रिस्टल जो बनते हैं वो पूरी तरह से शुद्ध नहीं बनते और उनमें अशुद्धियाँ उत्पन्न हो जाती हैं। यानी कि किसी क्रिस्टल जालक में एक परमाणु के चारों ओर जो विभिन्न परमाणुओं की आदर्श व्यवस्था होती है उसमें अनियमितता उत्पन्न हो जाती है, जिसे हम क्रिस्टलीय दोष कहते हैं। ये दोष किसी एक परमाणु की वजह से भी हो सकता है, जिसे हम बिंदु दोष कहते हैं, या फिर किसी पूरी परमाणु की एक लाइन दोषयुक्त हो सकती है। तो आइए सबसे पहले हम बिंदु दोषों का वर्गीकरण जानते हैं। बिंदु दोषों को पुनः तीन वर्गों में बांटा गया है। सबसे पहले स्टोकियोमेट्रिक दोष, इसके बाद नॉन स्टोकियोमेट्रिक दोष और तीसरे क्रम पे है अशुद्धता दोष। स्टोकियोमेट्रिक दोष को पुनः चार वर्गों में बांटा जाता है। पहला है रिक्तिका दोष, दूसरा है अंतराकाशी दोष, तीसरा है शाटकी दोष और चौथा फ्रेंकेल दोष। इसी तरह से जो नॉन स्टोकियोमेट्रिक दोष हैं उन्हें भी दो वर्गों में बांटा गया है, धातु आधिक्य दोष और धातु न्यूनता दोष। इसके बाद आएंगे अशुद्धता दोष। तो सबसे पहले हम स्टोकियोमेट्रिक दोषों के बारे में विस्तार से जानते हैं। स्टोकियोमेट्रिक दोषों को ऊष्मागतिकी दोष भी कहा जाता है, क्योंकि ये दोष प्रायः क्रिस्टलीय जालक को या क्रिस्टल को ऊष्मा देने पर उत्पन्न होते हैं। इसमें जो पहला दोष है वह है रिक्तिका दोष। इस प्रकार के दोष में क्रिस्टल जालक में से कुछ परमाणु क्रिस्टल जालक को छोड़कर बाहर निकल जाते हैं, जिसकी वजह से क्रिस्टल जालक के अंदर कुछ रिक्त स्थान बन जाते हैं और इसीलिए इस प्रकार के दोष को रिक्तिका दोष कहा जाता है। अब जैसे आप समझ गए कि जब कुछ परमाणु क्रिस्टल जालक से बाहर निकल जाएंगे तो उसके घनत्व पर क्या प्रभाव होगा। इनका घनत्व, इसकी वजह से क्रिस्टल लैटिस का जो क्रिस्टल जालक का घनत्व होता है वह कम हो जाता है, लेकिन यहाँ पर इनकी जो उदासीनता होती है वह बनी रहती है। दूसरे प्रकार का जो दोष है वह है अंतराकाशी दोष।
अंतराकाशी दोष में जो क्रिस्टल लैटिस में बंधे हुए निश्चित क्रम में जो बंधे हुए परमाणु होते हैं, उनमें से कुछ परमाणु निकलकर अंतराकाश में चले जाते हैं, जिसकी वजह से ये दोष उत्पन्न होता है। चूँकि परमाणु निकलकर केवल अंतराकाश में गया है, यह क्रिस्टल लैटिस से बाहर नहीं गया है, इस वजह से क्रिस्टल जालक के घनत्व में कोई परिवर्तन नहीं होता है और साथ ही साथ क्रिस्टल जो है वह उदासीन बना रहता है। इस प्रकार के जो दोनों दोष हैं वह नॉन आयनिक कंपाउंड में, अनआयनिक कंपाउंड में पाए जाते हैं। अब इसके बाद हम देखते हैं तीसरे प्रकार का दोष, शॉटकी दोष। इस प्रकार जो शॉटकी दोष और फ्रैंकल दोष हैं, यह आयनिक कंपाउंड में देखने को मिलते हैं, जो कोई क्रिस्टल जालक धन आयनों और ऋण आयनों से बने होते हैं। जब ये शुद्ध अवस्था में होते हैं तो धन आयनों और ऋण आयनों की संख्या बिल्कुल बराबर बराबर होती है। जब शॉटकी दोष है, उस प्रकार के दोष में एक धनायन और एक ऋणायन अपना स्थान छोड़कर क्रिस्टल लैटिस से बाहर चला जाता है। ऐसी स्थिति में आप देखिए कि चूंकि क्रिस्टल लैटिस से दो पर आयन बाहर चले गए हैं, तो यहाँ जो क्रिस्टल लैटिस का घनत्व है वो कम हो जाएगा। लेकिन चूंकि धन आयन और ऋण आयन दोनों बाहर निकले हैं, इसलिए अभी भी क्रिस्टल लैटिस की उदासीनता बनी होती है और साथ ही जो इनकी विद्युत चालकता होती है इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। इस प्रकार का यदि हम दोष देखें तो हमें जो sodium chloride, potassium chloride, caesium chloride और साथ ही साथ सिल्वर ब्रोमाइड में यह दोष हमें देखने को मिलता है। इसके बाद हम देखते हैं फ्रैंकल दोष। फ्रैंकल दोष में जो धन आयन है, क्रिस्टल लैटिस में जो धन आयन होता है वह निकलकर क्रिस्टल जालक के ही अंतराकाशी स्थल पर चला जाता है और चूंकि यहाँ पर आयन बाहर नहीं गया है, इस वजह से यहाँ पर क्रिस्टल लैटिस के घनत्व में कोई परिवर्तन नहीं होता है और साथ ही साथ इसकी उदासीनता भी बनी रहती है। इस प्रकार का दोष सिल्वर क्लोराइड, सिल्वर ब्रोमाइड तथा जिंक सल्फाइड में देखने को मिलता है। यहाँ पर आप देखेंगे कि सिल्वर ब्रोमाइड दोनों प्रकार के फ्रैंकल तथा शॉटकी दोनों दोषों को प्रदर्शित करता है।
साथ ही साथ एक और बात जो हम देखेंगे शॉटकी और फ्रेंकल त्रुटि में इनकी कंडीशन क्या होनी चाहिए। तो जो शॉटकी दोष है वो उन क्रिस्टलों में पाया जाता है जिनमें धन आयन तथा ऋण आयन की साइज बराबर बराबर होती है। जैसे कि हम देखें सोडियम और क्लोराइड, इसमें सोडियम धन आयन चूंकि हम जानते हैं यह प्रथम वर्ग का तत्व है और इसकी साइज बड़ी होती है, और साथ ही साथ जो क्लोरीन जो है वह ऋण आयन है और इसलिए दोनों की साइज बराबर होती है। जबकि जो फ्रैंकल दोष है उसमें धन आयन की साइज ऋण आयन की तुलना में काफ़ी छोटी होती है और यही वजह है कि धन आयन अपना स्थान छोड़कर अंतराकाशी स्थान पर चला जाता है। साथ ही साथ जो शॉटकी दोष है उसमें धन आयन या ऋण आयन की कोऑर्डिनेशन नंबर उच्च होती है। कोऑर्डिनेशन हम नंबर हमने जाना बच्चों, जो धन आयन जितने ऋण आयनों से घिरा होता है या फिर ऋण आयन जितने धन आयनों से घिरा हुआ होता है। तो शॉटकी दोष में धन आयनों और ऋण आयनों की जो कोऑर्डिनेशन नंबर है वो उच्च होती है, जबकि फ्रैंकल दोष में कोऑर्डिनेशन नंबर कम होती है। तो इस तरह हम दोनों शॉटकी तथा फ्रैंकल दोषों में अंतर कर सकते हैं। शॉटकी दोष में भी हम देख रहे हैं कि यहाँ पर रिक्ति उत्पन्न होती है और रिक्ति की वजह से यहाँ पर धन आयन और ऋण आयनों की जो चालकता है उसमें वृद्धि हो जाती है, उनके मूवमेंट में वृद्धि हो जाती है, जिससे कि फ्रैंकल दोषों के बावजूद भी क्रिस्टल लैटिस में विद्युत चालकता बढ़ जाती है। स्पष्ट है जिनमें आयनिक गुण ज़्यादा होता है, ऐसे आयनिक क्रिस्टल्स जिसमें कि आयनिक गुण ज़्यादा होता है, यानी कि जिनकी ऋण विद्युतताओं में ज़्यादा अंतर होता है, उनमें शॉटकी दोष देखे जाते हैं। यदि हम फ्रैंकलिन दोष की बात करें तो चूंकि इसमें धन आयन छोटा होता है तथा ऋण आयन बड़ा होता है, और धन आयन हम जानते हैं जितना छोटा होता है उसका ऋण आयन को पोलराइज करने की, ध्रुवित करने की या विकृत करने की क्षमता उतनी ज़्यादा होती है, जिससे कि इसमें सहसंयोजन गुण बढ़ता है। और इस आधार पर हम कह सकते हैं कि जिनमें आयनिक गुण कम पाया जाता है ऐसे क्रिस्टल जालकों में फ्रैंकल दोष देखने को मिलते हैं। आइए अब हम जानते हैं अशुद्धता दोष के विषय में। यदि सोडियम क्लोराइड को कुछ मात्रा में स्ट्रांशियम क्लोराइड के साथ गलित किया जाए, मेल्ट किया जाए और फिर इन्हें पुनः क्रिस्टलीकृत किया जाए, तो इस प्रकार से जो क्रिस्टल बनते हैं उसमें स्ट्रांशियम के द्वारा कुछ सोडियम के स्थानों को ग्रहण कर लिया जाता है।
और हम जानते हैं कि स्ट्रांशियम द्विसंयोजी होता है, अतः एक स्ट्रांशियम का जो आयन है वह दो सोडियम के आयनों को या दो सोडियम को अपने स्थान से विस्थापित कर देता है। लेकिन सोडियम चूंकि एक ही स्थान, एक ही सोडियम के स्थान पर ग्रहण करेगा, इसलिए एक सोडियम का स्थान रिक्त रह जाता है। और इस तरह से यहाँ पर जो रिक्तियाँ होती हैं, रिक्तियों की जो संख्या होती है वह स्ट्रांशियम आयनों की संख्या के बराबर होती है। तो इस प्रकार के जो दोष है उसे हम अशुद्धता दोष कहते हैं। इस प्रकार का दोष हमें कैडमियम क्लोराइड और सिल्वर क्लोराइड के मिश्रण को गलित करके और फिर उन्हें पुनः क्रिस्टलीकृत करने पर भी हमें प्राप्त होते हैं। अब इसके बाद हम देखते हैं नॉन स्टोक्योमेट्रिक दोष। नॉन स्टोक्योमेट्रिक दोष वो दोष होते हैं बच्चों जिसमें कि धन आयन और ऋण आयन का जो अनुपात है या अवयवी कणों का जो अनुपात है वैसा नहीं होता जैसा कि उनके फॉर्मूला सूत्र में दिखता है। जैसे हम सोडियम क्लोराइड की बात करें तो सोडियम और क्लोराइड में सोडियम और क्लोराइड का जो अनुपात है एक अनुपात एक है। यदि मान लीजिए 100 सोडियम आयन है तो 100 ही क्लोराइड आयन होंगे। लेकिन जो नॉन स्टोक्योमेट्रिक दोष होता है इसमें इनका जो आदर्श अनुपात है वह परिवर्तित हो जाता है और इसीलिए इस प्रकार के दोष को हम नॉन स्टोक्योमेट्रिक दोष कहते हैं। ये दोष जैसे हमने देखा दो प्रकार से होता है, एक तो है धातु आधिक्य दोष और दूसरा है धातु न्यूनता दोष। सबसे पहले देखते हैं धातु आधिक्य दोष। यदि आप इस क्रिस्टल लैटिस पर देखें तो इसमें आप देखेंगे कि धन आयन और ऋण आयन एक निश्चित क्रम में व्यवस्थित हैं। धातु आधिक्य दोष, यहाँ पर धातु से तात्पर्य धन आयन से है, क्योंकि हम जानते हैं जो धन आयन धातुएं होती हैं वो धन आयन बनाने की प्रवृत्ति रखती हैं। तो धातु आधिक्य किसी भी क्रिस्टल लैटिस में दो प्रकार से उत्पन्न हो सकता है, या तो धात क्रिस्टल लैटिस में से कोई ऋण आयन बाहर निकल जाए या फिर कोई धन आयन क्रिस्टल लैटिस में आ जाए। इस तरह से जो धातु आधिक्य दोष है उसे हम पुनः दो वर्गों में बांट सकते हैं। एक ऋण आयन रिक्तियों के कारण धातु आधिक्य दोष और दूसरा अतिरिक्त धन आयनों के अंतराकाशीय स्थल पर उपस्थित होने के कारण धातु आधिक्य दोष। पहले जानते हैं ऋण आयन रिक्तियों के कारण धातु आधिक्य दोष।
मान लीजिए हमारे पास सोडियम क्लोराइड का एक क्रिस्टल है। यदि सो, जिसमें कि सोडियम और क्लोराइड के जो आयन है एक निश्चित क्रम में व्यवस्थित हैं तथा उनकी संख्या भी बिल्कुल बराबर है। यदि सोडियम क्लोराइड को सोडियम वाष्प की उपस्थिति में गर्म किया जाता है तो ऐसे स्थिति में जो सोडियम वाष्प में उपस्थित सोडियम है वह सोडियम आयन में परिवर्तित होता है और साथ ही अपने इलेक्ट्रॉन निकालता है। अब ये जो सोडियम आयन बना, यह क्रिस्टल लैटिस में उपस्थित एक ऋण आयन को आकर्षित करता है और उसके साथ मिलकर सोडियम आयन और क्लोराइड आयन दोनों मिलकर सोडियम क्लोराइड का फॉर्मेशन कर लेते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर जो सोडियम के द्वारा इलेक्ट्रॉन निकाला गया है, वह इलेक्ट्रॉन उस क्लोराइड के स्थान को ग्रहण कर लेता है और इस प्रकार से जो दोष उत्पन्न होता है उसमें हम देखेंगे कि क्रिस्टल जालक में क्या-क्या परिवर्तन होते हैं। सबसे पहले तो हम देखें कि क्योंकि यहाँ पर एक ऋण आयन क्रिस्टल लैटिस से बाहर चला गया है तो इसके घनत्व में कमी आ जाएगी। दूसरी ओर हम देखें कि यहाँ पर अभी भी चूंकि एक ऋण आयन बाहर गया है, उसके साथ में एक इलेक्ट्रॉन अंदर आ गया है, यानी कि अभी भी जो क्रिस्टल लैटिस है उसकी न्यूट्रलिटी, उदासीनता बनी हुई है। तीसरे स्थान पर हम देखें कि चूंकि यहाँ पर एक मुक्त इलेक्ट्रॉन, एक फ्री इलेक्ट्रॉन आ गया है, इसकी वजह से क्रिस्टल की चालकता में वृद्धि हो जाती है। साथ ही चूंकि हम जानते हैं कि किसी क्रिस्टल या धातु का जो चुंबकीय व्यवहार है, पैरामैग्नेटिक कैरेक्टर है, वह अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की वजह से होता है। तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन आ जाने की वजह से इसके पैरामैग्नेटिक कैरेक्टर में वृद्धि हो जाती है। तो हम देखेंगे जो साधारण सोडियम क्लोराइड होता है वो डायमैग्नेटिक की तरह व्यवहार करता है। यदि हम उसको चुंबकीय क्षेत्र में रखें तो वो वहां से प्रतिकर्षित होगा, लेकिन यदि इस दोषयुक्त जो सोडियम क्लोराइड है उसको हम वहां पर रखें तो वह पैरामैग्नेटिक स्वभाव प्रदर्शित करेगा। इसके अलावा एक सबसे बड़ी बात जो हम देखें कि ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन यहाँ पर उपस्थित हुए हैं, ये फ्री इलेक्ट्रॉन के कारण इस क्रिस्टल जालक में एक विशेष गुण आ जाता है और इस जो इसके रंगीन बना देता है। ये हम जानते हैं कि सोडियम क्लोराइड सामान्य तौर पर सफ़ेद रंग का होता है, लेकिन इस दोष के कारण सोडियम क्लोराइड पीले कलर, येलो कलर का दिखाई देने लगता है। वो इसलिए होता है और इस प्रकार का जो केंद्र है, इलेक्ट्रॉनों का जो केंद्र है, उसे एफ सेंटर या फार्बन सेंटर कहा जाता है। ये फ्रेंच भाषा का शब्द है फार्ब, जिसका अर्थ होता है रंग। तो ये जो एफ होते हैं, इस मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, वो एफ केंद्र का निर्माण करते हैं, जिसकी वजह से इस क्रिस्टल जालक को एक विशेष रंग प्राप्त होता है। ये मुक्त इलेक्ट्रॉन निश्चित तरंग दैर्ध्य वाली ऊर्जा को, विकिरणों को अवशोषित करते हैं और निश्चित ऊर्जा वाली विकिरणों को अवशोषित करते हैं और उच्च ऊर्जा स्तर पर चले जाते हैं। और जब ये वापस आते हैं तो पूरक विकिरणों को उत्सर्जित करते हैं, जिसकी वजह से जो क्रिस्टल जालक है वह रंगीन दिखाई देने लगता है। तो इस तरह से हम देखें कि ऋण आयन रिक्तियों की वजह से जो दोष उत्पन्न होता है उसमें क्रिस्टल जालक में बहुत से गुण आ जाते हैं। साथ ही साथ इसी तरह से हम देखें कि यदि लिथियम क्लोराइड में यह दोष उत्पन्न होता है तो लिथियम क्लोराइड पिंक कलर का दिखाई देता है और साथ ही पोटेशियम क्लोराइड में यह दोष उत्पन्न होता है तो यह बैगनी कलर का दिखाई देता है। तो इस तरह से एफ सेंटर बनने की वजह से जो क्रिस्टलों में अलग-अलग कलर उत्पन्न हो जाते हैं। इसके बाद हम देखते हैं दूसरे प्रकार का अतिरिक्त धन आयन के अंतराकाशीय स्थान पर आ जाने की वजह से जो दोष उत्पन्न होता है, धातु आधिक्य दोष उत्पन्न होता है। इसे हम जिंक ऑक्साइड के उदाहरण के द्वारा समझ सकते हैं। देखिए, ये हमारे पास ये जिंक ऑक्साइड का एक क्रिस्टल है जिसमें कि जिंक आयनों, जिंक टू प्लस आयन तथा ऑक्सीजन टू माइनस आयनों का निश्चित क्रम में व्यवस्थित है। अब यहाँ पर यदि इस क्रिस्टल लैटिस में कोई एक जिंक आयन बाहर से अंतराकाशीय क्षेत्र में आ जाए तो ऐसे स्थिति में यहाँ पर एक धनायन की वृद्धि हो जाएगी और साथ ही साथ चूंकि यहाँ पर जिंक आयन आएगा उसके साथ साथ उसके दो इलेक्ट्रॉन भी आएंगे, तो इसकी वजह से, इस प्रकार के दोष की वजह से क्रिस्टल जालक में कौन-कौन से परिवर्तन होंगे। सबसे पहले तो हम देखें कि चूंकि यहाँ पर एक धनायन बाहर से अंदर आ रहा है इसलिए इसके घनत्व में वृद्धि हो जाएगी। दूसरा, चूंकि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन, मुक्त इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं इसलिए इसके पैरामैग्नेटिक कैरेक्टर में भी वृद्धि होगी। साथ ही साथ मुक्त इलेक्ट्रॉनों की वजह से क्रिस्टल ज़्यादा विद्युत का सुचालक हो जाएगा। साथ ही साथ इन मुक्त इलेक्ट्रॉनों की वजह से इनमें रंग भी उत्पन्न होगा। जैसे कि हम देखें जिंक ऑक्साइड सामान्य ताप पर सफ़ेद रंग का होता है, लेकिन जब इसमें यह दोष उत्पन्न हो जाता है तो यह येलो कलर का, पीले कलर का दिखाई देता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो नॉन स्टोकियोमेट्रिक दोष हैं या धातु आधिक्य दोष हैं, इसकी वजह से क्रिस्टल जालक में अनेक गुण उत्पन्न हो जाते हैं।
आइए अब हम जानते हैं धातु न्यूनता दोष को। जैसे कि नाम से स्पष्ट है, यहाँ पर धातु यानी कि धन आयनों की कमी हो जाती है। इस प्रकार के दोष प्रायः उन धातुओं के द्वारा या यौगिकों के द्वारा प्रदर्शित किए जाते हैं जिनमें कि धातु एक से अधिक ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करती है। उदाहरण के लिए हम यहाँ पर आयरन ऑक्साइड का उदाहरण लेते हैं। यहाँ पर इसके क्रिस्टल जालक में आप देख रहे हैं कि आयरन टू प्लस आयन और ऑक्सीजन माइनस आयन एक क्रम में व्यवस्थित हैं। यदि यहाँ पर एक F E two plus ion इस क्रिस्टल लैटिस से बाहर चला जाए तो उसके कारण जो दोष उत्पन्न होगा उसे हम धातु न्यूनता दोष कहेंगे। अब इस प्रकार के दोष के कारण इस क्रिस्टल लैटिस में क्या-क्या परिवर्तन होंगे? सबसे पहले तो यहाँ पर देखिए, जब धन आयन एक F E two plus ion बाहर निकला है तो इससे धन आयन में कमी आ जाएगी। लेकिन यहाँ पर चूंकि हम जानते हैं आयरन प्लस थ्री ऑक्सीकरण अवस्था भी प्रदर्शित करता है, इसलिए इसके उदासीनता को बनाए रखने के लिए आसपास के जो दो F E two plus ion हैं वह F E three plus ion में परिवर्तित हो जाएंगे और इस तरह से जो क्रिस्टल लैटिस की उदासीनता है वह बनी रहेगी। तो यहाँ पर हम देखें, चूंकि एक धन आयन बाहर निकल गया है इसलिए क्रिस्टल लैटिस के घनत्व में कमी आ जाएगी। साथ ही साथ यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो अंतराकाश में स्थान बना लेंगे, इसकी वजह से धातु की चालकता भी बनी रहेगी। और इस तरह से हम देखते हैं कि धातु न्यूनता दोष की वजह से धातु में कौन-कौन से परिवर्तन होते हैं।